वैसे तो बॉलिवुड में इतने राज हैं कि सभी को जानना बहुत मुश्किल है लेकिन कभी कभी कुछ ऐसे राज निकल कर सामने आ जाते हैं जिससे हर कोई बस चौक कर रह जाता है हम आपके लिए एक ऐसा ही बॉलिवुड का राज लेकर आए हैं जो आपके होश उड़ा देगा ये राज जुड़ा है श्री देवी और बोनी कपूर की शादी से एक वक्त बॉलिवुड की सबसे मशूर अभिनेतरी रही श्री देवी ने जब बोनी कपूर से शादी करने का फैसला किया तो कुछ लोग ऐसे थे जिनहें श्री देवी के फैसले पर बहुत आश्चर्य हुआ था श्री देवी बोलिवुड की जानी मानी अक्ट्रूस है जिनकी शादी से जड़ा राज आज दुनिया के सामने आ गया है दरसल श्री देवी ने बोनी कपूर से शादी की थी लेकिन करियर के दिनों में श्री देवी और बोनी कपूर का रिष्टा भाई बेहन का हुआ करता था लेकिन बाद में श्री देवी ने बोनी कपूर से ही शादी कर ली 80 के दशक में श्रीदेवी बॉलिवुड की सबसे काम्याब अभिनेत्री थी हाला कि श्रीदेवी ने अपने करियर की शुरुआत तेलगू फिल्मों से की थी लेकिन उन्हें असली पहचान बॉलिवुड से मिली गौर तलब है कि श्री देवी ने बॉलिवुड में सबसे ज्यादा काम मिथुन चक्रवर्ती के साथ किया है कई बार इन दोनों के बीच अफेर की खबरें भी सामने आती रही है हाला कि मिथुन पहले से ही शादी शुदा थे लेकिन श्री देवी की शादी अभी नहीं हुई थी लेकिन ये रिष्टा ज्यादा दिनों तक नहीं चल सका आपको जानकर आश्चर्य होगा कि बोनी कपूर ने जब पहली बार श्री देवी को देखा था तो वो उन पर फिदा हो गए थे उस वक्त दोनों मिस्टर इंडिया फिल्म के लिए काम कर रहे थे ये बात मिथुन को पता चली और उन्होंने सेथ पर ही श्री देवी से बोनी कपूर को राखी बंधवा दी उस वक्त बोनी कपूर चुप रहे क्यूंकि उन्हें मालूम था कि श्री देवी और मिथुन चक्रवर्ती का अफैर चल रहा है इसके बाद बोनी कपूर ने मोना से शादी कर ली थी लेकिन जब मिथुन और श्री देवी का ब्रेक अप हुआ तो उन्होंने फिर से बोनी कपूर का साथ पकर लिया फिर बोनी कपूर ने अपनी पहली पतनी को तलाक देकर श्री देवी से शादी कर ली अभी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अभी चानल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपटी नियूज देखने के लिए फिर मिलेंगे मस्तालेदार खबरों के साथ बाई बाई